नमस्कार किसान भाइयों, मैं मनोज फिर से हाजिर हूं आपके अपने YouTube चैनल agarioma में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूं की फसल में दो स्प्रे कौन-कौन से करने चाहिए जिससे गेहूं की बालियां लंबी, मोटी व चमकदार बनकर आएंगी। साथ ही साथ किसान भाइयों, गेहूं के जो दाने होंगे ज़्यादा मोटे बनेंगे, दाना एक भी सुकड़ेंगे नहीं और दाने के अंदर वजन बनकर यह निकलेंगे। तो किसान भाइयों, आज मैं गेहूं की फसल के लिए दो ऐसे tonic बताऊंगा। इन दोनों tonic में से किसी एक tonic का आपको उपयोग अपने गेहूं के फसल के अंदर करना है। कितने दिनों की अवस्था पर करना है, साथ में क्या-क्या डालना है, सब कुछ किसान भाइयों वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को आप पूरा देखें जिससे आपको सही और अच्छी जानकारी मिल सके। जिन किसान भाइयों की गेहूं की फसल 70 से 80 दिन के आसपास हो चुकी है, उन किसान भाइयों को इस tonic का स्प्रे करने की आवश्यकता पड़ेगी। इसके साथ किसान भाइयों, जैसे ही आप tonic का स्प्रे गेहूं की फसल के अंदर करते हैं तो इससे बहुत सारे फायदे आपको देखने को मिलेंगे। इससे क्या-क्या फायदे होंगे, मान लीजिए आपकी गेहूं की फसल तेज़ी के साथ ग्रो कर रही है और उसकी लंबाई ज़्यादा बढ़ गई है, तो उस लंबाई को रोकने के लिए आप tonic का उपयोग करना पड़ेगा। इस tonic का उपयोग कर, करेंगे तो गेहूं की अनचाही ग्रोथ बढ़ रही है या बेवजह की ग्रोथ जो बढ़ रही है वह ग्रोथ रुक जाएगी और वह ग्रोथ, वह ताकत फिर वहां पर न लगकर किसान भाइयों बालियों के अंदर लगना शुरू हो जाती है, जिससे गेहूं की बालियां काफ़ी लंबी, मोटी व चमकदार बनना शुरू हो जाती हैं। इस तरीके से भी समझ सकते हैं, जब से आप गेहूं की बुआई किए हैं और गेहूं की जो फसल है 80-90 दिन के आसपास हो गई है, तो अब तक जितनी भी ताकत हमारे पौधों ने स्टोर कर रखी है उस सारी ताकत को हमें पौधों से लेकर अपने दाने के अंदर, बालियों के अंदर लगवाना है। किसान भाइयों, यदि हमारा पौधा अच्छी तरह से दाने का भराव नहीं करेगा, बालियों को मोटी व लंबी नहीं करेगा, तो हमें कोई भी बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। किसान भाइयों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जानकारी आपको मिलती रहे। किसान भाइयों, सबसे पहले जो हमें tonic लेना है वो है UPL कंपनी का मकरेना PGR tonic. सबसे पहले मैं आपको बता दूं यह क्या-क्या कार्य करता है। जो बालियां होगी, जो फलियां होगी, उन्हें बिल्कुल भी नीचे गिरने नहीं देगा। पौधों की बेवजह ग्रोथ को रोक देता है और उत्पादन को बढ़ाने में मदद करेगा। जड़ों के द्वारा जो पोषक तत्व को जो ग्रहण करने की क्षमता होती है उस क्षमता को बढ़ा देता है। हमारी फसल के अंदर रोगों से लड़ने में मदद करता है। इसके प्रयोग से फसल में रोग तुरंत नहीं लग पाते हैं। साथ ही साथ किसान भाइयों, हमारी फसल के तनाव को भी यह दूर करता है। तनाव से तात्पर्य यह है कि यदि आपने अपनी फसल के अंदर किसी भी प्रकार की दवा का स्प्रे किए हैं जिससे पौधे तनाव में आ जाते हैं, जैसे ही आप UPL का मकरोना का स्प्रे करते हैं फसल जो है तनाव से मुक्त हो जाती है। इसके उपयोग की हम बात करें तो 300 ml की मात्रा को एक एकड़ खेत में लगभग 120 से 130 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें। बहुत ही शानदार तरीके से आपकी बालियों को यह लंबा करने में मदद करेगा और दाने भी फूल कर आएंगे। इसकी कीमत लगभग तेरह सौ रुपये लीटर मार्केट में देखने को मिल जाएगी। किसान भाइयों, दूसरा जो हमारा tonic है वो है पोषक सुपर पीजीआर tonic. यह भी काफ़ी अच्छा और शानदार पीजीआर tonic है। इसकी मात्रा 250 ml प्रति एकड़ खेत में लगभग 120 से 130 लीटर पानी में मिलाकर अपने गेहूं की फसल के अंदर आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। बहुत ही शानदार अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। इससे इसके स्प्रे करने के बाद आपकी फसल हरी भरी रहेगी। ज़्यादा फसल की हाइट बढ़ रही है तो यह रुक जाएगी। इसकी कीमत 250 ml का पैक 230 रुपये के आसपास देखने को मार्केट में मिल जाता है। इसका रिजल्ट 18 से 20 दिन तक देखने को मिलेगा। 100% रिजल्ट के लिए इसका स्प्रे किसान भाइयों आप दोपहर के बाद ही करें, आपको बिल्कुल 100% रिजल्ट देखने को मिलेगा। उम्मीद है किसान भाइयों जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना न भूलें। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए।